भारत और पाकिस्तान के बीच मुल्तान की वो जंग आज आपको दिखाएंगे जब पाकिस्तान के दिकच भारत के गेंद बाजों के सामने टिड्डियां बन चुके थे जब एरफान पठान और रुद्र प्रताब सिंग की गेंदबाजी का जवाब पाकिस्तान के बड़े बड़े बल्लेबाजों को नहीं था जब उनकी जमीन पर जाकर ही भारते गेंदबाजों ने रंगा लहराया था तारीक 16 फर्वरी 2006 भारत ने टॉस चीत कर पाकिस्तान को पहले बल्लेबाजी का न्योता दिया पाकिस्तानी ओपनर्स क्रिस पर उत्रही थी कि गामरान अक्मल और सलमान बट पवेलियन भी लोट गए थोड़ी देर बाद शोई मलिक और उसके बाद युनिस खान यानि 29 रंग पर पाकिस्तान के चार पल्लेबाज पवेलियन में जाकर चाय पी रहे थी और भारत ये खेमे में जश्र मनाया जा रहा था वैसे भी भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ाई बेहद दिल्चस्प होती है चार बिकिट किरने के बाद पाकिस्तान के कप्तानन स्मामुलहक नहीं जिम्मदारी संभल दरसल शुरुवाती जटके तो इरफान पठान ने दे ही दिये थी जब शोई मलिक कामरान अकमल को चलता कर दिया मैश शिरिशंट और रुदर परताप सिंग ने भी पाकिस्तान की कमर तोड़ दिगज पल्लेबाज यूनिस खान को खाता भी नहीं खोलने दिया और पहली गेंद पर अलपी डबलू कर दिया उसके बाद इंजमामुलक और मोहम्मद यूसुफ ने अपनी टीम का स्कोर कुछ तेजी से आगे तो बढ़ाया लेकिन 100 रूनों के पार नहीं जा पार और 97 रूनों पर ही मोहम्मद यूसुफ भी पवेलियन में जाकर अपने रखे बर्गर को खाने पहुँच गए उसके बाद तेंदूलकर की खूमती गेंदो ने इंजमामुलक को भी अल्पीडबलू कर दिया और भारती एक खेमे में खुशी की लहर दोड़ गए यानि कि पाकिस्तान की पूरी टीम देखते ही देखते 50 ओवर भी नहीं खेल पाई और 14.5 ओवर में 161 रन पर सिमट गए इस मुकाबले में रुदर परताव सिंग ने चार तो इरफान पठान ने तीन पेहब कीमती फिकेट्स नीए और इस तरीके से पाकिस्तान की टीम 161 रन बना चुए जवाब में भारती टीम 162 का लक्षे ले करूँगी लेकिन शुरुवात खराब रहे टीम इडिया का स्कोर पांची हुआ तक कि तेंदूर कर बिना खाता खोले पावेलियन लोट गए हाला कि बाद में राहूर द्रविड टीम इडिया के टीवार अडगए और उन्होंने 69 रनों की धवा के दारपारी खेब यो व्राज सिंग के साथ एक लंबी पार्टनर्शिप की और बाद में सुरेश रैना के 35 रनों के बलबूते टीम इडिया ने ये मैच पाँच रिकेट से अपने नाम करते यानि पाकिस्तान को उन्हीं के घर में ठेर करना घारते शेरों को पहले से आता है इस वीडियो को शेर कीजिए और एट राइन्स स्पोर्ट्स को अभी सब्स्क्राइब कीजिए